विज्ञान से चुड़ी नवीनतम वीडियो को देखने के लिए चानल की सद्यस्यता लेना ना भूले और विज्ञान से संबंधित सभी वीडियो पर जानकारी लेने के लिए बेल आइकन जरूर दबाए नमस्कार, स्वागत है आपका इंडिया साइंस के सापताहिक कारिकरम साइटेक में और आपके साथ मैं हूँ शेहनार जज़ा आज के अंक में बात करेंगे रसायन और भौते की विज्ञान से जुड़े कुछ रोचक शोत के बारे में जानेंगे क्या है आइंस्टीनियम और समझेंगे कड़ाही में सबजी के चिपकने का विज्ञान तो देर किस बात की चलिए शुरू करते हैं आज का साइटेक 108 तत्व वाले periodic table यानी की आवर्त सारणी में एक तत्व ऐसा है जिसका नाम तो बेहत प्रसिद वैग्यानिक के नाम पर रखा गया है लेकिन इसके बारे में कुछ ज्यादा जानकारी हासल नहीं हो पाई थी लेकिन हाली में वैग्यानिकों को इस तत्व की ऐसे वहवार की जानकारी मिली है जिसके बाद अभी रहस्यमई तत्व नहीं रहा कैसे आए देखते हैं आइस्टीनियम एक ऐसा तत्व जिसका नाम भले ही प्रसिद्ध है लेकिन इसके बारे में लोग शायद ही जानते हैं 99 प्रोटॉन और 99 एलेक्टॉन वाला आइस्टीनियम पेरियोडिक टेबल में सबसे नीचे की श्रेडी में कैलिफोर्नियम और फर्मियम के बीच स्थित होता है 1952 में हाइड्रोजन बम के मलभे में पहली बार स्तत्व का पता जला जिसके बाद वैग्यानिकों ने अलबर्ट आइस्टीनियम के सम्मान में स्तत्व का नाम आइस्टीनियम रखा आइस्टीनियम अत्यधिक रेडियो एक्टिव पदार्थ है ये स्थिर नहीं रहता और यहीं वज़ा है कि ये प्रकृति में नहीं पाया जाता हाला कि कुछ विशेश नियोक्लियर रियक्टर्ज में इनका निर्माट तो किया जा सकता है लेकिन बहुत ही थोड़ी मांत्रा में नेचर पत्रिका में प्रकाशित एक शोद की मताबिक लॉरेंस बाकले नेशनल लेबुरेटरी केलिफोनिया के वैग्यानिकों ने आइस्टीनियम पर शोद कर इसके भौतिक और रासानिक विवहार की जानकारी हासल की है आइस्टीनियम पर शोद के लिए वैग्यानिकों ने ऐसे उपकरणों का इस्तमाल किया जो इसके खोज के समय उपलब्ध नहीं थे रग्यानिकों ने इल्यूमिनेसंस स्पेक्ट्रोस्कोपी और एक्सरे एब्सॉर्प्शन स्पेक्ट्रोस्कोपी प्रयोगों के लिए दो प्रयोग शालाओं का सहयोग लिया वही आइस्टीनियम का निर्माण ओकरिज नेशनल लेबुरेटरी के हाइफलक्स आईसोटोप रियक्टर में किया गया जो की दुनिया के उन कुछ स्थानों में से एक है जहां आइस्टीनियम का निर्माण किया जा सकता है लेकिन सबसे बड़ी चुनोती थी प्रयोग के लिए स्थत्यों का नमून अतयार करना इसके लिए वैज्ञानिकों ने क्यूरियम पर न्यूट्रोंस बरसाए ताकि न्यूक्लियर रियक्शन की एक लंबी चेन उत्पन हो सके लेकिन समस्या ये आई कि विक्सित हुए नमूने में कैलिफोर्नियम की मात्रा जादा थी इसलिए वैज्ञानिकों को एक्सरे क्रिस्ट्रोग्राफी की अपनी पहली योजना को रद्द करना पड़ा एक्सरे क्रिस्ट्रोग्राफी अत्यधिक रेडियो एक्टिव पडार्थों की जानकारी हासिल करने का सबसे उचित माध्यम है लेकिन इसके लिए जरूरी है कि धातु का सेंपल यानि की नमूना शुद्ध हो इसके बाद वैग्यानिकों ने शुद्ध नमूना प्राप्ट करने के लिए एक विशिष्ट सेंपल होल्डर का उप्योग किया वैग्यानिकों के लिए दूसरी चुनौती थी रेडियो एक्टिव डीके यानि पडार्थ का जल्दी खत्म हो जाना इसके लिए वैग्यानिकों ने आइंस्टीनियम के स्थिर आइसोटोप आइंस्टीनियम 254 के 250 नैनोग्राम पर प्रियोग किया जिसकी अर्धा आयू 276 दिन होती है इस शोत के साथ वैग्यानिकों को आइंस्टीनियम के बॉन डिस्टेंस यानि की अडू के अंदर मौजूद दो परमाड़ों के न्यूकलियस के बीच की दूरी को मापने में सफलता मिली है साथ ही इसके बहुतिक और रसायन व्यवहार का पता चला है जो कि एक्टिनाइट श्रेडी के तत्वों से अलग है एक्टिनाइट श्रेडी के तत्वों पिरियोडिक टेबल के नीचे की श्रेडी में स्थित होते हैं व्याग्यानिकों का दावा है कि एक बार जैसे ही आइंस्टीनियम के अडू के परमाडू विवस्था की जानकारी मिल जाएगी तो इसके रासायनिक व्यवहार को और भी बारिकी से जाना जा सकेगा और साथ ही एक्टिनाइट श्रेडी के तत्वों का बहतर उपयोग जैसे क की न्यूक्लियर पावर प्रोडक्शन या रेडियो फार्मास्यूटिकल्स में किया जा सकेगा खाना पकाते समय एक चीज मुझे बहुत परिशान करती है वो है भुंती हुई सबजी का कड़ाई की पैंदी में चिपकना आप भी कभी न कभी इस परिशानी से दोचार हुए होंगे लेकिन अब ये चिंता दूर हो सकेगी हाली में वैज्ञानिकों के एक शोच से समस्या की भौतिकी को समझने और इसको सुलजाने का मौका मिला है कैसे आईए देखते हैं खाना पकाने का तेल कभी कभी स्टोप पर चड़े पैंद के मध्य से अचानक पीछे हड़ जाता है जिससे सूखे धब्बे निकल आते हैं और भोजन चिपक जाता है हाली में वैज्ञानिकों ने अपने शोद के जरिये इसके पीछे के विज्ञान को उजागर किया जो फिजिक्स और फ्लुएट जर्नल में प्रकाशित हो चुका है शोद के नतीजे कुछ अध्योगिक प्रक्रियाओं को परिश्कृत करने में मददगार हो सकते हैं चेक अगादमी ओफ साइंस के वैज्ञानिक अलेक्जेंडर और उनके सहयोगी ने रेस्टरों में इस्तमाल किये जाने वाले एक नॉन स्टिक पैन के उफर फोकस करते हुए एक क्यामरा लगाया और पूरी प्रयोग को रिकॉड किया इस पैन पर सूरी मुखी के तेल की 1.5 मिली मीटर मोटी परचड़ी थी वैज्ञानिकों ने पाया की पैन को असमान रूप से गर्म करने पर थर्मो कैपिलरी कन्वेक्शन नामक की एक भौतिक प्रक्रिया होती है जो तेल को पैन के किनारों की तरफ खीचती है अपने प्रयोग में शोतकर्ताओं ने पाया की पैन के मध्य का तेल जल्द गरम होता है नतीजा पैन में प्रिश्ट तेल को बाहर की तरफ खीचता है और तेल की सता को विकृत कर देता है इस बिंदों पर अपेक्षक्रित पतले भाग फट सकते हैं जिससे सूखे धब्बे रह जाते हैं शोदकर्ताओं ने पाया कि एक critical size यानि कि एक सीमा के बाद तेल में बना छिद्र नहीं भरता ये critical point प्रतेक तरल के लिए तापमान के अमिसार अलग-अलग होता है इस point का उलंगन तब होता है जब किसी तरल का वक्री उपरी सतह पैन के बाहरी किनारों के खिचाव के कारण फट जाता है और प्रिश्ट तनाव खत्म हो जाता है इस critical size से बड़ा कोई भी शिद्र तेजी से बड़ा हो जाएगा इस प्रयोग में सूखि स्थान के किनारे को मापा गया इस किनारे तेल के धब्वे के मध्य से 5.5 cm प्रती सकेंड की गती से पीछे हट रहे थे अलेक्सिंडर के मुताबिक इस प्रयोग से अब सबश्ट है कि पैन के मध्य में ही भोजन क्यूँच पकता है उनके मुताबिक खाना पकाते समय कुछ सावधानी बरत कर इस से बचा जा सकता है तेल की ते को मोटा कर कुछ हद तक इस से बचा जा सकता है वहीं जादा भारी और मोटी तली वाले पैन के स्थमाल से ताफ समान रूम से वित्रित हो जाता है और टेंपरेचर ग्रेडियंद यानि ताप की धाल को रोकेगा मध्यमाज के उप्योग और खार्दे सामग्री को फेटते रहने से भी मदद मिलेगी जोदकर्ताओं के मताबिक प्रयोग के परेडाम से और ज्योगिक अनुप्रयोगों में भी मदद मिलेगी क्योंकि food, chemical और pharmaceutical sectors में कई प्रक्रियाओं में ठोस सतक की ऊपर तरल का पतला प्रवा एक महत्वपूर कड़ी होती है उमीदर साइटेक का ये अंक आपको जरूर पसंद आया होगा आप अपने सुझाओ नीचे लिखी गई इमेल आईडी पर भेज सकते हैं और साथ ही अपने मोबाइल पर साइटेक देखने के लिए इंडिया साइन्स का एप जरूर डाउनलोड करें और हमें पॉलो और सब्सक्राइब भी जरूर करें तो आज के लिए बस इतना ही साइटेक के एक नए अंक के साथ हम फिर हाजिर होंगे लेकिन जाते जाते आपको छोड़ जाते हैं विज्ञान के एक बेहद जोचक पहलू के साथ तब तक अपना ख्याल रखिए हमें दीजे इजाज़त नमस्कार कि अपना ख्याज़त नमस्कार